हेलो बच्चों, मैं सभी का स्वागत करता हूं अपने प्यारे से physics Gyaan mukesh nayak YouTube channel पे। बच्चों, आपके लिए ये वीडियो बहुत बड़ा एक वरदान हो सकता है भाई, क्योंकि आज बहुत बड़ा धमाका करने वाला हूं, क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट को हमेशा दो चीजों को साथ लेके आगे नहीं बढ़ पाते। लेकिन आज ये वीडियो अगर पूरे तरीके से सुनोगे तो शायद बहुत बड़ी ट्रिक्स आप लोगों के सामने आने वाली है और उसको फॉलो करें तो 100% आपका रिजल्ट आएगा, ये गारंटी के साथ। लास्ट ईयर हमने ऐसे रिजल्ट लाए हैं, जाके देखो। हम लोगों ने जब जब हम लोग ऐसे प्लान बना के देते हैं, बच्चों कुछ फॉलो करते हैं, लेकिन सबसे मेन इंपॉर्टेंट क्या है, रेगुलरिटी इंपॉर्टेंट होती है बच्चों। वो कैसे फॉलो करनी चाहिए, चलिए देखते हैं। अगर इस चैनल पे आप नए हो तो चैनल का सब्सक्राइब करना मत भूलिए और अपने दोस्तों को वीडियो शेयर करना मत भूलिए। चलिए HSC BOARD के साथ साथ mhtcet के प्रॉपर तरीके से कैसे तैयारी करने चाहिए, सबसे मेन अहम एक मुद्दा है, कोई भी जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर बच्चे, मुझे अक्सर ऐसा क्यों लगता है और होता भी है ऐसा कि सर HSC BOARD की जो टेक्स्ट बुक होती है, HSC BOARD की जो है ना, बोर्ड की जो टेक्स्ट बुक होती है बच्चों, ये टेक्स्ट बुक रीडिंग नहीं करते हैं। मैं हमेशा देखता हूँ टेक्स्ट बुक रीडिंग आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों है, मैं आपको कुछ किस्से सुनाऊंगा और साथ में मेरे पास ये टेक्स्ट बुक भी है बच्चों, ये टेक्स्ट बुक के बारे में भी बताऊंगा कि क्यों होता है ऐसा, इसके लिए भी मैं बात करने वाला। HSC board text book reading important है। अब बोलेंगे क्यों बच्चों, अक्सर जो बेसिक जो कॉन्सेप्ट होते हैं, कुछ बच्चे बोलते हैं ना सर physics बहुत टफ जाता है, physics के एमसीक्यूज हम लोग नहीं कर पाते हैं, और जब भी हम लोग फार्मूला तो लर्न होता है सर, लेकिन फार्मूले को यूज़ नहीं कर पाते, ये क्यों होता होगा ऐसे? तो इसका कारण है, उसका बेसिक है बच्चों, text book reading. Text book को अच्छी तरह से करना ये बहुत ज़रूरी है। फिर आप नीट दे रहे हो, जे डबल ई दे रहे हो, mhtcet दे रही हो, एनडीए कर रहे हो, आईसर की एग्जाम दे रहे हो, जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, इसका सबसे मेन बेसिक है बच्चों text book reading. Text book को अच्छी तरह से नॉलेज गेन करना। कुछ बच्चे पढ़ते भी हैं तो नॉलेज गेन नहीं करते होंगे या प्रॉपर तरीके से रीड नहीं करते हैं, इसके कारण भी बहुत सारे बच्चों के मन में जो भी सवाल आता है उसका सॉल्यूशन यही है बच्चों। हाँ जी, अगर आप लोग फर्स्ट सेकंड थर्ड में अगर सिंपल टेबल ना करते, ए बी सी डी ना करते, स्पेलिंग ना बनाते, तो क्या आज आप इंग्लिश की बुक पढ़ पाते? क्या आज आप मैथमेटिकल कैलकुलेशंस कर पाते? तो बेसिक बहुत इंपॉर्टेंट है, बिना बेसिक का कुछ नहीं होता है। तो चलिए HSC BOARD की टेक्स्ट बुक रीडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं इसी मुद्दे पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहा हूं, आप लोगों को शायद समझ में आता होगा। लेकिन सर हम लोग टेक्स्ट बुक रीडिंग करते समझ में नहीं आता है, इसका कारण भी होता है बच्चा, बेसिक नॉलेज नहीं होता। अब मैं एग्जांपल बताता हूं। हमारे बुक में, टेक्स्ट बुक में एक डिस्क दिए अली बच्चों, और इस डिस्क में से सेंटर से, सेंटर ऑफ मास से एक्सिस पास करेंगे हम लोग ऐसे, और ये एक्सिस पास करने के बाद इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है बेटा, I C is equal to M R square by two होता है, ठीक है, ये सबको पता होता है, ओके। लेकिन सवाल क्या आता है पता है आपको, कि आप लोगों को जब भी ये टेंजेंशियल एक्सिस का क्वेश्चन आता है, अब ये आईसी नहीं, ये डायमीटर बना है आईडी, और इसका डायमीटर का फार्मूला है बच्चों M R square by four, और ये होता है वो आई ओ एंड में से, और दोनों के बीच का जो अंतर है बच्चों वो आर है, राइट है। तब इसके लिए पैरेलल एक्सिस का थ्योरम लगता है आई सी प्लस एम स्क्वायर, और ये आई सी I D बना है, और I D का फार्मूला मेरे पास M R square by four, और ये एच की वैल्यू है आर। शायद बहुत सारे बच्चों को नहीं समझ में आ रहा है तो टेंशन मत लेना, मैं फास्ट क्लियर कर रहा हूँ, क्योंकि बच्चों ये बेसिक ना पता होने का कारण क्या है, टेक्स्ट बुक है। मैं बस इतना आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ, ध्यान देना है। तो यहां पे आपको five by four M R square. अब बहुत सारे बच्चे कमेंट भी कर सकते हैं कि हाँ सर ये सही में हम लोगों को नहीं आता है, ऑनेस्टली बताना है मुझे बस, बाकी कुछ नहीं बच्चों। तो बच्चों ये जो ज्ञान है ना, ये टेक्स्ट बुक पढ़ने से, टेक्स्ट बुक के डेरिवेशंस करने से, जो फ्रेशर स्टूडेंट है, कुछ ड्रॉपर होंगे तो उन्होंने वन शॉट या एल एम आर सीरीज जैसी सीरीज देखनी चाहिए, और एक बार क्यों ना हो टेक्स्ट बुक पढ़ना चाहिए। सर हमारे पास समय नहीं, भैया समय बहुत है। बच्चे क्रैश कोर्स में भी 99 के ऊपर परसेंटेज ला रहे भाई, तुझे तो आज से जुलाई खत्म हो चुका है, कंसिडर कर रहे हैं, लेकिन अगस्त से तेरे पास कितने दिन है सोच तू थोड़ा सा, थोड़ा सोचना भी बहुत जरूरी है। करीब करीब 10 महीने हैं आपके पास, मई महीने में एग्जाम होने वाली है आपकी mhtcet की, है ना। और बोर्ड की जो फ्रेशर बच्चे हैं, तो मैं चाहता हूं कि भाई इतना डिटेल करो, इतना डिटेल करो कि भाई ये डिटेल की कोई एक सीमा होती है क्या? तो बिल्कुल नहीं होती। जितनी बार पढ़ोगे उतना नॉलेज गेन करते जाओगे, उतनी टेक्निक डेवलप होती रहेगी। जो बोलते हैं ना बच्चे, सर हमको शॉर्टकट चाहिए, हमको ट्रिक चाहिए, बच्चों ट्रिक्स है ना, ये कोई रास्ते में या कोई दुकान पे जाके ऐसे नहीं मिलती कि सर ये 100 रुपये ले लो ट्रिक्स दे दो, ऐसे नहीं। ट्रिक्स तभी पैदा होती है आपका ज्ञान कितना है, आपके पास नॉलेज कितना है, उसके ऊपर वो डिपेंड करता है, राइट बच्चों। जैसे कि मैं एक गांव में जाता हूँ रास्ते से, मुझे लंबा रास्ता पता था, उसी रास्ते से जा रहा हूँ, लेकिन जाते जाते मैंने सोचा कि यार इससे भी कोई शॉर्टकट रास्ता अगर मुझे मिले तो बहुत बढ़िया हो जाएगा। हाँ जी मिलेगा। बाद में सोचो कि अच्छा इधर से जाके देखता हूँ मैं, इधर से जाके देखता हूँ, इधर से जाके देखता हूँ। उसके लिए भाई प्रैक्टिस करना पड़ेगी, उसके लिए पहले 10 बार उस जगह पे जाना पड़ेगा, तब आपको ये पता होगा।
तो मैं वही बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ट्रिक्स ऐसे ही पैदा नहीं होते। तो बच्चों चलिए आज के हमारे जो मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उसके ऊपर हम लोग आज बात करने वाले हैं, ठीक है। तो बहुत ही बढ़िया तरीके से हम लोग आज इंपॉर्टेंट चीजें करने वाले हैं। तो सबसे पहले बच्चों आपको जो HSC BOARD है, ठीक है, HSC BOARD है, उसकी टेक्स्ट बुक, टेक्स्ट बुक रीडिंग करनी बच्चों, क्या आप समझ पा रहे हो? टेक्स्ट बुक रीडिंग करनी है, नंबर एक। अब रीडिंग करनी है तो नहीं समझ में आता है सर रीडिंग नहीं करते तो कोई वीडियो देख सकते हैं। जैसे मैं आप लोगों को सजेशन देना चाहता हूँ, आपने इस चैनल पे पूरे के पूरे चैप्टर वाइज एकदम आराम से बना के रखे हैं, पूरे टॉपिक वाइज मैंने सब कुछ चीज़ें बना के रखी है, तो आपको बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो आपको ये चीज़ समझना पड़ेगी, सबसे पहले समझना पड़ेगा कि वीडियो देखते समय टेक्स्ट बुक होनी चाहिए आपके पास, नोटबुक होनी चाहिए, पेन होना चाहिए। और हम लोग जब भी डेरिवेशंस कर रहे हैं वो डेरिवेशन देखने के बाद दोबारा लिख के देखो और थोड़ा सा फास्ट कर सकते हैं, टू एक्स के स्पीड में कर सकते हैं, और खुद सॉल्व करके देखना है, खुद को सॉल्व करके देखना है। अब ये वीडियो देखा है सर, बहुत बढ़िया, डेरिवेशन करके देखा, बहुत बढ़िया, लेकिन सही में हमको कितना नॉलेज गेन हो चुका है ये खुद को पूछने के लिए इसके ऊपर आपको पहले फार्मूला सीट तैयार करो, फार्मूला सीट तैयार करो। ये फार्मूला सीट तैयार होने के बाद आपको क्या करना है बच्चों, न्यूमेरिकल करो। न्यूमेरिकल में हमारी औकात पता लगती है भाई कि भाई मैं सही तरीके से कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ, ये भी तो सोचना बहुत जरूरी है। न्यूमेरिकल करना है। न्यूमेरिकल में क्या रहता है भाई कि गिवन देते हैं और क्वेश्चन पूछा जाता है, तो उससे हमारी सोच को थोड़ा सा स्ट्रेस, मतलब हमारे ब्रेन के ऊपर स्ट्रेस आता है। भाई मुझे बताओ, हमारे अगर ये मसल स्ट्रांग करना है तो जिम में जाना पड़ता है, तो ऐसा थोड़ी होता है एक दिन गए दो दिन गए चलो मसल देखते हैं, ऐसा नहीं होता। उसके लिए छः दिन छः महीने लगते हैं, साल भर लगता है भाई, तो ये समय लगता है। वैसे ये न्यूमेरिकल कर करके हमारा जो ब्रेन है उसको स्ट्रेस दे दे के आदत लगती है और वो उसी तरीके से सोचने लगता है ब्रेन। तो न्यूमेरिकल करो तो इसका फायदा क्या होगा सर? आप तो HSC BOARD की बात कर रहे हैं लेकिन mhtcet की कोई बात ही नहीं हो रही है सर, तो टेंशन मत लेना भाई, पहले ये तो कर ले। तो न्यूमेरिकल हो गया, बाद में आपको क्या करना है बच्चों, न्यूमेरिकल होने के बाद थोड़ा सा क्वेश्चंस के डेरिवेशंस, ये एक बार रिवीजन होना चाहिए उस लेवल पे, मैं रिवीजन की बात कर रहा हूँ बच्चों। ये होने के बाद आपको क्या करना है, फॉर एग्जांपल कोनिकल पेंडुलम एक टॉपिक लो, उसके फार्मूला देखो, उसका थोड़ा सा कॉन्सेप्ट देखो, इसकी डायग्राम देखो, टी कॉस थीटा क्यों आता है, टी साइन थीटा क्यों आता है, एम जी कंपोनेंट क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा सोचना है। ये होने के बाद आपको एकदम सादे सिंपल से एमसीक्यूज, मैं इसके लिए बोलता हूं level one. Level one, level one में क्या होता है, थ्योरी पढ़ो भाई, थ्योरी वाले थोड़े से बेसिक होते हैं कि यूं ही क्वेश्चन देखा और जवाब देखा, उसके मतलब ऑप्शन देखा आपने, तो आपका जवाब मिल जाएगा। इस लेवल पे करना है। सर ऐसा क्यों? भाई कॉन्फिडेंस बढ़ता है कि चलो यार कुछ ना कुछ तो मुझे आ रहा है। आपको मैं तो बोलता हूं समझो दस एमसीक्यूज ले, दस में से तीन भी आ गए, भाई आप अच्छे कर रहे हो। कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए ये बहुत ही काफी, तीन चार क्वेश्चन भी आ गए ना तो आप समझ लेना कि आप बहुत प्रॉपर तरीके से काम चल रहा है आपका, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपको ये समझना है सबसे पहले, ओके। तो एमसीक्यूज लेवल वन ये क्यों आएंगे? क्योंकि आपने वीडियो देखा, फार्मूला सेट बनाए, न्यूमेरिकल किया, न्यूमेरिकल करने से एमसीक्यूज में मैक्सिमम प्रॉपर तरीके से न्यूमेरिकली सॉल्व होता है। बस थोड़ा सा ट्रिक्स पता लगेगी, ज़्यादा एमसीक्यू सॉल्व करोगे तो और ज़्यादा पता लगेगा आपको कि कैसे सॉल्व किया जाता है। इस एमसीक्यूज का आपको इसलिए दिया जा रहा है कि खुद का कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है। चैप्टर हो गया उसी के ऊपर करो, नहीं तो एक आपका चैप्टर चले भैया HSC BOARD में रोटेशनल डायनामिक्स और एमसीक्यू सॉल्व कर रहे हो सर हम लोग करंट इलेक्ट्रिसिटी, भाई कोई फायदा नहीं है, क्योंकि आपको दोनों को बैलेंस करना है। ये कॉन्सेप्ट आपका इतना बढ़िया एमसीक्यूज को सपोर्ट करने वाला कॉन्सेप्ट है, ये तुरंत के तुरंत एमसीक्यू सॉल्व करने में, और जो भी कच्चा है ना इधर का कुछ होता है ना, तो वो भी पक्का हो जाएगा। इधर आपका कोई फार्मूला होगा, कोई कॉन्सेप्ट होगा, समझे। नंबर दो पे बाद में एमसीक्यूज ऐसे लेवल टू पे सॉल्व करना है जिसमें न्यूमेरिकल हो, जिसमें न्यूमेरिकल हो और सादा हो, एक ही फार्मूले के बेसिस पे हो, दो तीन फार्मूले एक जगह पे मत इस्तेमाल करना इस एमसीक्यूज में। एक ही सादा एमसीक्यूज है, सेंट्रीपिटल फोर्स बोला M square by R, M R omega square, बस इसी के ऊपर सिंपल सिंपल लेवल पे करो, समझे ना। कभी कभी ऐसा भी होता है कि T is equal to R omega square M, नहीं तो ऐसा करता हूँ टेंशन वाला मतलब ये force M R omega square. अब इसमें भी क्या होता है, कभी कभी omega is equal to two pi N वाला फार्मूला, ऐसा मत इस्तेमाल करो, तो ये फार्मूला और एक फार्मूला कंफ्यूजन बढ़ता है, है ना। पहले पहले ऐसे नहीं करना, या टू पाई अपॉन टी ये मत करो, बस इसी फार्मूले के बेसिस पे क्वेश्चन से डायरेक्टली आना चाहिए। इस लेवल पे एमसीक्यूज करना है तो आपको लगेगा अच्छा मुझे भी थोड़ा थोड़ा physics आ रहा है और मैं अभी आगे बढ़ सकता हूँ। तो इस लेवल पे तैयारी करनी है बच्चों, आपको ये ध्यान रखना है आपको। लेवल थ्री पे जो है बच्चों, इसके लिए आपको करना क्या पता है, एक बार रिवीजन करना है पूरा चैप्टर।
वन शॉट वीडियो जैसे वन शॉट देखो, L M R series last month revision वाला वीडियो देखो। बाद में लेवल थ्री पे आना है। इस लेवल थ्री में बच्चों आप लोगों को हो सकता है आप पी वाई क्यूज करें, चलेगा, या दो तीन फार्मूले को मर्ज करके क्वेश्चंस बनाए, ये लेवल पे करोगे तो मैं गारंटी दूंगा आप सौ में से अगर आपके सत्तर या अस्सी प्लस भी क्वेश्चंस आते हैं, मतलब आप बहुत प्रॉपर तरीके से पढ़ाई कर रहे हो। और ध्यान रखना, जो बोर्ड का टॉपिक किया उसी का mhtcet का टॉपिक करना है, क्योंकि उसके कुछ नहीं करना क्या, फिर एमसीक्यू से सॉल्व करना है, एक्स्ट्रा एफर्ट्स या एक्स्ट्रा मेहनत लेने की जरूरत नहीं है। और इधर का टॉपिक भी भाई बढ़िया तरीके से रिवीजन हो रहा है ना, जो फार्मूला याद नहीं आ रहा था वो भी याद आने लगेगा। आप समझ रहे हो मुझे क्या बोलना है, फार्मूला भी लर्न हो रहा है और इधर भी हेल्प हो रही है। इधर के न्यूमेरिकल आपके मालूमात के लिए 36 मार्क के न्यूमेरिकल है 70 मार्क में से, शायद ये करके आपका बोर्ड का 36 मार्क का जो न्यूमेरिकल सेक्शन है ना वो भी पक्का हो जाएगा। तो भाई ऑफर के ऊपर ऑफर है, देर किस बात की कर रहे हैं भाई, जल्दी से ये पढ़ाई करना चालू करो। पहले बोर्ड की रिवीजन करके mhtcet के लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री के एमसीक्यूज कर। और बच्चों इसके लिए ना कुछ बच्चे का बोर्ड अच्छा नहीं हो रहा है तो हम लोग आपके लिए इसी डिस्क्रिप्शन में एक लिंक प्रोवाइड कर रहे हैं HSC BOARD के लिए Shaurya 3.0 बैच लॉन्च की है। इसमें बहुत ही बेहतरीन तरीके से point to point, line to line, word to word सिखा रहे हैं, धमाका कर रहे हैं भाई। इस साल लास्ट ईयर हमारा HSC BOARD में 98 मार्क पे फर्स्ट आया था। इस साल हमारा मकसद है 100 आउट ऑफ 100। वो मैं physics की बात कर रहा हूँ, physics में आते नहीं है, लेकिन भाई मिशन पे है हम लोग इस साल और मिशन कंप्लीट करेंगे। लास्ट ईयर हमने 95 बोला था, 98 लाया था। सर आप 100 में से 102 लाओगे क्या? नहीं, 100 ही होते, 100 लाने वाले हैं, 100% गारंटी के साथ बोल रहे हैं। कुछ बच्चों को लगता है कि नहीं सर मुझे mhtcet भी करनी है, दोनों साथ में करना है, तो कर सकते हैं। आपके लिए ये toppers advance batch जो है mhtcet की, ये 2025 के लिए दोनों को साथ साथ में लेके चल रहे हैं और बच्चों का कॉन्सेप्ट के ऊपर कॉन्सेप्ट बढ़ा रहे हैं। बहुत ही सारा मजा आ रहा है बच्चों को और आपको भी आएगा, लेकिन उसके लिए बस मेहनत, प्रैक्टिस, कोई धोखा नहीं देना है भैया खुद को, रेगुलरिटी रखनी है, लेक्चर में रेगुलर आना है, रेगुलर प्रैक्टिस भी करनी है। तो देर किस बात की बच्चों, अभी जाके PGMN app, PGMN app को डाउनलोड करना है, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दूंगा आपको, और इन दोनों कोर्स में एनरोल करना है। मिलते हैं लाइव सेशन में, तब तक बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।